दोस्तों, स्वागत है आपका Amplifier World चैनल में और आज का ये वीडियो बेहद ख़ास है क्योंकि बिल्कुल काफ़ी बेहतरीन तरीके से आपकी जानकारी बढ़ाएगा कैपेसिटर के मामले में। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कैपेसिटर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स बोर्ड में। तो देखिए, कैपेसिटर का जो सिंबल होता है, ये सबसे पहला सिंबल आपके सामने है जो कि नॉन पोलर होता है, और सेकंड वाला ये पोलर वाला सिंबल है जिसमें प्लस माइनस होता है। और कई बार इस तरीके का प्लस और माइनस का इस तरीके का सिंबल ये भी देखने को मिलता है, जो अक्सर ड्राइंग में देखने को मिलता है। उसके बाद एक वेरिएबल कैपेसिटर होता है, यानी कि जिसकी वैल्यू कम या ज़्यादा की जा सकती है। दोस्तों, आपको वेरिएबल कैपेसिटर का एग्जाम्पल रेडियो सेट में देखने को मिलेगा, जहां पर इस टाइप के ट्यूनिंग कैपेसिटर यूज़ किए जाते हैं रेडियो में स्टेशन को ट्यून करने के लिए। तो ये वेरिएबल कैपेसिटर ज़्यादातर रेडियो में यूज़ होता है, लेकिन पावर एम्पलीफायर में इस टाइप के कैपेसिटर का इस्तेमाल नहीं होता है। तो देखिए, कैपेसिटर का कंस्ट्रक्शन किस टाइप का होता है हम देख लेते हैं। तो कैपेसिटर में इस टाइप की दो प्लेटें होती हैं और इन दोनों प्लेटों के बीच में एक डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल, यानी कि ऐसा कोई इंसुलेटिंग मटेरियल लगाया जाता है जिसमें कोई करंट फ्लो नहीं होता है, और इन दोनों प्लेटों को उस डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल के ज़रिए आपस में जोड़ा जाता है, यानी कि एक पतली सी फिल्म होती है दोनों प्लेटों के बीच में इंसुलेशन की, और ये दोनों प्लेटों को इतना नज़दीक रखा जाता है और उनके बीच में एक बहुत ही पतला लेयर होता है इंसुलेशन का। अब ये इंसुलेशन डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल कहलाता है। दोस्तों, डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल या तो पेपर हो सकता है, प्लास्टिक हो सकता है, माइका शीट हो सकता है या फिर सिरेमिक हो सकता है। तो जो भी डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज़ किया जाता है उसके ऊपर उस कैपेसिटर का टाइप डिसाइड हो जाता है। अब दोस्तों, यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए एक छोटे से कैपेसिटर को ब्रेक करके देखते हैं कि उसके अंदर किस टाइप का मटेरियल है। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो मटेरियल है, ये एक एल्युमिनियम फॉइल के बीच में जो इंसुलेटिंग मटेरियल है वो प्लास्टिक की शीट का इस्तेमाल इसमें किया गया है। इसी वजह से इसको कई बार पॉलिस्टर कैपेसिटर भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें यूज़ होने वाला डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल प्लास्टिक है। इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि कैपेसिटर को मेज़रमेंट किस यूनिट में किया जाता है। तो देखिए, कैपेसिटर का मेज़रमेंट यूनिट है फैराड। जी हाँ, फैराड इस यूनिट में कैपेसिटर का मेज़रमेंट किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपको वेट यानी किसी वज़न का अगर मेज़रमेंट करना है तो उसका यूनिट ग्राम होता है, और अगर आपको कोई रेजिस्टेंस का मेज़रमेंट करना है तो उसका यूनिट ओहम होता है। और ठीक इसी तरीके से अगर आपको कोई लेंथ का मेज़रमेंट करना है, लंबाई मेज़रमेंट करना है, तो उसका जो यूनिट है वो मीटर है। तो इसी तरीके से कैपेसिटर का जो वैल्यू का जो मेज़रमेंट होगा, उसके कैपेसिटेंस का जो मेज़रमेंट होगा वो फैराड में होगा।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक चार्ट ले लिया है। यहाँ पर कैपेसिटेंस की वैल्यू फेराड में, वेट की ग्राम में, लेंथ की मीटर में और रेजिस्टेंस की ओहम में, इस तरीके से वैल्यू ली जाती है। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि ग्राम, लेंथ, मीटर, इसका कैपेसिटेंस से क्या लेना देना, तो वो भी अभी बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं मेरे घर से मार्केट की दूरी 1000 मीटर है। ठीक इसी तरीके से मेरे घर से जो गोरखपुर शहर है उसकी दूरी सत्तर हज़ार मीटर दूरी पे है। तो इसे मैं मीटर में मेज़रमेंट कर रहा हूँ। तो देखिए घर से मार्केट की दूरी एक हज़ार है और घर से गोरखपुर शहर की दूरी सत्तर हज़ार मीटर है। तो इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं? तो जैसे एक हज़ार मीटर को हम एक किलोमीटर लिख सकते हैं। देखिए एक किलोमीटर अगर हम, यानी कि एक हज़ार के लिए हम के शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो के शब्द का फुल फॉर्म यहाँ पर किलो से है। तो अगर किलो का मतलब यहाँ पर होता है एक हज़ार, जैसे एक हज़ार मीटर हो गया तो हमने उसे लिखा एक किलोमीटर। इसी तरीके से सत्तर हज़ार मीटर हो गया तो हम उसे लिख सकते हैं सत्तर किलोमीटर। तो ये सत्तर हज़ार मीटर बन गया हमारा सत्तर किलोमीटर। के का मतलब यहाँ हज़ार से है। दोस्तों अगर हज़ार मीटर से ज़्यादा हो जाने पर हम उसे किलोमीटर आसानी से लिख देते हैं, लेकिन मान लेते हैं एक मीटर से भी बहुत छोटा डिस्टेंस हमें मेज़रमेंट करना है, तो अब हम क्या लिखेंगे? तो देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं, एक मीटर के हम अगर सौ भाग कर देते हैं तो उसे हम सेंटीमीटर लिख सकते हैं। मतलब सौ सेंटीमीटर का एक मीटर हो जाएगा, यानी कि एक मीटर जितनी दूरी है उसके हमने सौ बराबर डिवाइड भाग कर दिए तो बन गया एक भाग बन जाता है एक सेंटीमीटर। अब दोस्तों आपको एक मीटर से भी काफ़ी छोटा डिस्टेंस मेज़रमेंट करना है तो हम एक मीटर को एक हज़ार भाग में डिवाइड कर देते हैं। जब एक मीटर को हमने एक हज़ार उसके बराबर डिवाइड भाग कर दिए तो वो बन जाता है एक मीटर में हो जाते हैं एक हज़ार मिलीमीटर। मिलीमीटर को शॉर्ट में हम एम एम भी लिखते हैं। अब दोस्तों आपको एक मिलीमीटर का भी बहुत छोटा माइक्रो भाग अगर मेज़रमेंट करना है तो हम एक मिलीमीटर को फिर से एक हज़ार भाग में जब डिवाइड कर देते हैं तो बन जाता है एक हज़ार माइक्रोमीटर। देखिए एक मिलीमीटर को अगर आप एक हज़ार बराबर भागों में डिवाइड कर देते हैं तो बन जाता है एक हज़ार माइक्रोमीटर। अब माइक्रोमीटर से आप क्या नाप सकते हैं? मान लेते हैं कोई छोटे-छोटे बैक्टीरियाज हैं, उनका, उनकी लंबाई चौड़ाई अगर नापनी होती है जो माइक्रोस्कोप में देखे जाते हैं तो उनकी लंबाई चौड़ाई माइक्रोमीटर में नापी जाती है। अब दोस्तों आपको और भी छोटे बैक्टीरियाज का अगर मेज़रमेंट करना है माइक्रोस्कोप में तो आपको क्या करना होगा, एक नैनोमीटर के फिर से एक हज़ार भाग करने होंगे। अगर आप एक नैनोमीटर के फिर से एक हज़ार भाग करेंगे तो आपको एक हज़ार पिकोमीटर मिलेगा। देखिए, एक नैनोमीटर के एक हज़ार भाग करने पर आपको मिलता है एक हज़ार पिकोमीटर। अब ये जो मेज़रमेंट थे लेंथ के थे, अब हम वेट के देख लेते हैं। तो देखिए, मान लेते हैं आपको बाज़ार से एक किलो चीनी लेकर आनी है, तो आप जाहिर बात है उसे किलोग्राम में लेंगे, तो आप एक किलोग्राम लेते हैं। तो आप जानते हैं एक किलोग्राम में हो जाते हैं एक हज़ार ग्राम। के से मतलब होता है एक हज़ार। तो जैसे कि आप जानते हैं एक किलो आपने शुगर ली है तो इसका मतलब हो गया आपने एक हज़ार ग्राम शुगर ले रखी है। लेकिन देखिए, अगर आप मार्केट में गोल्ड परचेस करने जाते हैं तो आप वहाँ पर किलोग्राम में नहीं ले सकते हैं, तो आपको ग्राम में लेना पड़ेगा। और कई बार जैसे आप किलोग्राम में नहीं ले रहे हैं तो ग्राम में लेते हैं, और कई बार ग्राम में लेने की हैसियत नहीं होती है तो फिर हमें लेना होता है मिलीग्राम में। तो अगर हम एक ग्राम के फिर से एक हज़ार भाग कर देते हैं तो वो बन जाता है एक हज़ार मिलीग्राम। तो देखिए, एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होता है। अब एक मिलीग्राम में फिर हमने उसके एक हज़ार भाग कर दिए, एक मिलीग्राम के फिर से एक हज़ार भाग करने पर हमें मिलता है एक हज़ार माइक्रोग्राम। अब मान लेते हैं आप फिर एक माइक्रोग्राम को फिर से उसके एक हज़ार भाग करते हैं तो आपको मिलता है एक हज़ार नैनोग्राम। अब आप एक नैनोग्राम उसके फिर से आपने एक हज़ार भाग किए तो उसमें मिलेगा आपको एक हज़ार पिकोग्राम। तो देखिए ये पिकोग्राम। तो दोस्तों आपको माइक्रोग्राम, नैनोग्राम और पिकोग्राम ये अलग टाइप के शब्द लग रहे होंगे क्योंकि इनका असल ज़िंदगी में इस्तेमाल होता ही नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा आप मिलीग्राम तक इस्तेमाल करते हैं अगर आप सोने चांदी के जेवरात खरीदते हैं तो, तो आप मिलीग्राम तक वाकिफ़ होंगे। अब हम चलते हैं कैपेसिटर की ओर। जैसे कि हम जानते हैं कैपेसिटर का मेज़रमेंट है मेन यूनिट उसका फैराड। तो दोस्तों फैराड बहुत बड़ी इकाई है, इसीलिए इसका इस्तेमाल बहुत कम होता है। इसीलिए इनके साथ कुछ ऑब्जर्वेशन लगाने पड़ते हैं, जैसे microfarad, picofarad, nanofarad. तो पिको फैराड को हम शॉर्ट में pf बोलते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा जो छोटे-छोटे कैपेसिटर होते हैं उनको लोग अक्सर pf कहते हैं, लेकिन अक्सर उन्हें pf नहीं कैपेसिटर ही कहा जाना चाहिए। लेकिन उनकी वैल्यू पिको फैराड में होती है, इसीलिए उन्हें आम बोलचाल की भाषा में pf कहा जाता है। अब दोस्तों आप पहले देखिए म्यू लिखा है मैंने हिंदी में, तो म्यू का सिंबल होता है एक यू के जैसा जो शब्द लिखा हुआ है उसे म्यू कहा जाता है। नैनो के लिए एन लिखा जाता है।
और आप जानते हैं कि पीको के लिए पी शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों, जैसा कि आप जान चुके हैं, एक ग्राम में हमें मिल जाता है एक हज़ार मिलीग्राम। तो उसी तरीके से एक फेराड में हमें मिल जाएगा एक हज़ार मिली फेराड। तो मिली फेराड के लिए छोटा एम लिखा जाता है और एफ के लिए, फेराड के लिए एफ लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर एम अलग है और माइक्रो अलग है। तो एक फेराड बराबर होता है एक हज़ार मिली फेराड। अब एक मिली फेराड बराबर कितना होगा? तो देखिए एक मिली फेराड, तो उस जिस तरीके से एक मिलीग्राम में एक हज़ार माइक्रोग्राम होता है, इसी तरीके से एक मिली फेराड में एक हज़ार माइक्रोफेराड हो जाएगा। अब दोस्तों इसी तरीके से एक माइक्रोफेराड में एक हज़ार नैनोफेराड हो जाएगा। तो देखिए एक माइक्रोफेराड बराबर हो जाता है एक हज़ार नैनोफेराड के, एक हज़ार नैनोफेराड। अब इसी तरीके से अब एक नैनोफेराड में कितने पिकोफेराड हो जाएंगे? जी हाँ, एक नैनोफेराड में हो जाते हैं एक हज़ार पिकोफेराड। तो देखिए एक हज़ार पिकोफेराड यहाँ लिख दिया, जैसे पिकोग्राम था तो इसी तरीके से ये पिको फेराड हो गया। तो आप समझ चुके होंगे कि माइक्रो, नैनो, मिली ये कहाँ से आया और एफ क्या है। एफ से मतलब फेराड और माइक्रो, नैनो, पीको ये कहाँ से आ गया। तो यहाँ तक आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद हम इस कैपेसिटर का कोड किस तरीके से बना इसके ऊपर हम देखते हैं। तो जनरली दोस्तों माइक जो मिली फेराड है, मिली फेराड का इस्तेमाल बहुत कम होता है, ना के बराबर होता है। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है कैपेसिटर कोडिंग में माइक्रोफेराड, नैनोफेराड और पिकोफेराड का। जो है मिली फेराड का तो जहाँ तक मैं नहीं देखा हूँ, हो सकता है कि पहले के दौर में मिली फेराड का भी इस्तेमाल किया जाता रहा हो। तो देखिए दोस्तों आपके सामने एक ये बड़ा सा कैपेसिटर है और इस कैपेसिटर के ऊपर इतनी जगह है कि इसमें इसकी सारी जन्म कुंडली लिखी जा सकती है, यानी कि इस कैपेसिटर से संबंधित सारी जानकारी इसके ऊपर लिखना काफ़ी आसान है क्योंकि इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। तो देखिए आप देख सकते हैं इसमें इसकी वैल्यू लिखी हुई है, इसके बाद इसका टॉलरेंस लिखा हुआ है और उसके आगे कुछ इसके कोड लिखे हुए हैं जिनके बारे में शायद मुझे नहीं पता है, और नीचे इसका वोल्टेज 280 वोल्ट एसी लिखा हुआ है। लेकिन अगर हम एक छोटा कैपेसिटर ले लेते हैं तो देखिए इसमें इसके अंदर इतनी सारी जानकारी इसके ऊपर प्रिंट करना काफ़ी मुश्किल है, इसीलिए इसके ऊपर कोड लिखे जाते हैं। अगर कैपेसिटर बड़ा हो तो उसके ऊपर सारी जानकारी लिख सकते हैं, लेकिन छोटा कैपेसिटर के ऊपर इतनी जानकारी लिखना संभव नहीं है, इसीलिए इसके ऊपर सिर्फ कोड लिखे जाते हैं। तो यहाँ पर 471 लिखा है, उसके आगे के लिखा है। यहाँ के से मतलब उस कैपेसिटर के टॉलरेंस से है, यानी कि इसकी जो वैल्यू है उसमें कितना परसेंट टॉलरेंस है।
तो दोस्तों अभी तक आप समझ चुके हैं कि एक फैराड में एक हज़ार मिली फैराड है, एक मिली फैराड में एक हज़ार माइक्रो फैराड है और एक माइक्रो फैराड में एक हज़ार नैनो फैराड है और एक नैनो फैराड में एक हज़ार पीको फैराड है। तो इस तरीके से आप कैपेसिटर की वैल्यू यहाँ तक समझ चुके हैं। अब देखिए ज़्यादातर कैपेसिटर की वैल्यू पीको फैराड में लिखी होती है और पीको फैराड में उनके कोड लिखे हुए होते हैं। तो चलिए कोड और pf के रिलेशन को देखते हैं। तो एक pf के लिए तो एक लिख सकते हैं, लेकिन 10 pf के लिए 10 लिखने में दिक्कत है, इसीलिए यहाँ पर हम 100 लिखते हैं। अब वो 100 क्यों लिखा जा रहा है आगे देखेंगे। मान लेते हैं 100 pf है, तो 100 pf के लिए हम क्या कोड का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए ये दो कोड को हम जो है वन जीरो इसको जैसा का तैसा लिखते हैं और उसके बाद में जितना जीरो है उतने नंबर लगेंगे। यहाँ पर एक ज़ीरो है इसीलिए हम एक लिखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा 101। अगर 101 कोड वाला आपको कोई pf मिलता है तो उसकी वैल्यू होगी 100 pf। अगर आपको 100 कोड वाला कोई pf मिलता है तो उसकी वैल्यू 10 pf, और जहाँ एक लिखा है तो आप तो जानते ही एक pf। तो जनरली एम्पलीफायर में 10 pf के ऊपर ही इस्तेमाल किए जाते हैं, 10 pf के नीचे का इस्तेमाल ना के बराबर होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल है 150 pf, इसको किस तरीके से लिखा जाएगा। तो शुरू के दो डिजिट जो होते हैं 1 और 5 वैसे ही लिख दिए गए हैं और लास्ट में केवल एक ज़ीरो है, इसीलिए इसका कोड हो जाएगा 151। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर मान लेते हैं 330 pf है। अब 330 pf का कोड क्या होगा, तो शुरू के दो डिजिट ऐसे ही लिखे जाएंगे 33। अब यहाँ जीरो है एक, तो इसीलिए हम यहाँ एक लिख देंगे। अब मान लेते हैं आपको 1000 pf को कोड में लिखना है, तो ये दोनों डिजिट आ गए 1 और 0। अब उसके बाद दो ज़ीरो रह जाते हैं, तो दो ज़ीरो की जगह हम लिखेंगे 2। तो इस तरीके से हमने लिख दिया 102, यानी कि 1000 pf का कोड हो जाएगा 102। अब इसी तरीके से आगे हम 10000 pf का लिखते हैं, तो 10000 pf का कोड होगा 1 और 0, ये दो डिजिट सेम आ जाएंगे और उसके बाद बच जाते हैं तीन जीरो, तो इसको हम यहाँ 3 लिख देंगे। इस तरीके से 10000 pf का कोड हो जाएगा 103। अब उसके बाद हम एक लाख pf, एक लाख pf अगर हम लिखना चाहेंगे कोड में तो उसका कोड क्या होगा, तो 10 इस तरीके से लिख दिया हमने। अब यहाँ पर one two three four, four zero है तो हम यहाँ लिख देंगे 4, यानी कि 104 का जो pf आता है तो उसका मतलब होता है वो 1 लाख pf उसकी वैल्यू है। अब इसके बाद हम यहाँ पर 10 लाख pf कर देते हैं, तो ये हमने यहाँ पर लिखा है 10 लाख pf। अब 10 लाख pf का कोड क्या होगा, तो इस तरीके से हो जाता है 1 0, ये पहले दो डिजिट ये दोनों तो ऐसे ही आ जाएंगे 1 0, और टोटल 0 है 1 2 3 4 5, ये 5 0 हमने यहाँ 5 लिख दिया 5 0 की जगह। तो जो है 10 लाख pf इसका कोड आएगा 105।
तो 105 को हम एक यूएफ भी कहते हैं। तो एक यूएफ में 10 लाख pf होते हैं। तो दोस्तों, बहुत से बंदे पूछते हैं कि किस pf की जगह कौन सा लगाया जा सकता है। तो सीधी बात है, जो भी pf आपको रिप्लेस करना है उसका लास्ट डिजिट देखिए। जैसे इसके लास्ट में एक है तो दूसरे pf जिनके भी लास्ट में एक है वो आप वहाँ उसकी जगह लगा सकते हैं। तो सेम लास्ट डिजिट मैच कर देने से ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा। लेकिन आप 101 की जगह 102 लगा देंगे तो केवल आपको लग रहा होगा केवल 101 और 102 में ज़्यादा फ़र्क नहीं, लेकिन एक्चुअल में बहुत बड़ा फ़र्क है। इसीलिए अगर आपको कोई pf की जगह दूसरा लगाना है तो उसके लास्ट डिजिट को मैच करते हुए आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं। अब दोस्तों, जब pf की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जैसे कि यहाँ 10 लाख pf हो गया, तो 10 लाख pf न लिखते हुए कई जगह वहाँ पर उसका कोड लिखा जाता है और कोड की जगह कई जगह उस इसकी वैल्यू नैनो फैराड में लिखी जाती है और कई बार माइक्रो फैराड में लिखी जाती है। तो जब भी नैनो फैराड में लिखना हो तो हमें उस pf को, pf की वैल्यू जो टोटल वैल्यू है उसको हमें 1000 से डिवाइड करना पड़ता है अगर हमें नैनो फैराड में लिखना है। तो देखिए, हम जानते हैं कि 10 लाख pf है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 10 लाख pf, तो pf की वैल्यू है 10 लाख, तो 10 लाख लिख देते हैं यहाँ पर। और हमें 10 लाख pf को नैनो फैराड में कन्वर्ट करना है, तो नैनो फैराड में कन्वर्ट करने के लिए हमें 1000 से डिवाइड करना होगा। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं 104 इस pf के कोड से। तो आप जानते हैं कि 104 का मतलब यहाँ पर हो गया वन जीरो, ये वन जीरो ऐसे लिखना है, और 4 का मतलब है यहाँ पर चार जीरो लगाने हैं, वन टू थ्री फोर, ये चार जीरो लिख दिए। ये हो गया हमारा एक लाख pf और इसका कोड है 104। अब एक लाख pf को हमें नैनो फैराड में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए हमें इसे 1000 से डिवाइड करना होगा और यहाँ इस तरीके से ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा। अब रह जाता है केवल 100। तो 100 इस तरीके से हम यहाँ लिखेंगे तो ये हो जाएगा 100 नैनो फैराड। तो एक लाख pf को हम 100 nf भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको किसी कैपेसिटर के ऊपर 100 nf लिखा हुआ दिखाई दे तो इसका मतलब समझ जाइए वो 104 वाला कैपेसिटर है। अब दोस्तों, हम एक बार फिर से 104 ये जो कैपेसिटर है इसकी वैल्यू को हम माइक्रोफैराड में कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए 104 का जो pf वैल्यू है हमने यहाँ लिख दिया, और माइक्रोफैराड से अगर हमें उसकी वैल्यू निकालनी है तो हमें 10 लाख से डिवाइड करना होता है। तो देखिए pf को अगर आप माइक्रोफैराड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको 10 लाख से डिवाइड करना होगा pf को।
तो दोस्तों वन लाख पी एफ को जब हम टेन लाख से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? तो देखिए यहाँ जीरो से जीरो कटते चले जाएँगे, एक जीरो से ये जीरो से ये जीरो कट गया, यहाँ से ये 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 वाला जीरो इससे, ये जीरो इससे, यानी कि वन डिवाइडेड बाय टेन। तो अगर आप वन डिवाइडेड बाय टेन करेंगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट वन, ये इसका आंसर आएगा जीरो पॉइंट वन। आप वन को टेन से जब भी आप डिवाइड करेंगे कैलकुलेटर से तो आंसर आएगा जीरो पॉइंट वन। तो इसकी वैल्यू हो गई zero point one U F. तो इस तरीके से जो 104 का pf है उसके ऊपर कभी-कभी आपको 0.1 लिखा मिलेगा या फिर केवल 0.1 लिखा मिलेगा। तो इसका मतलब अगर 0.1 है तो इसका मतलब हो गया 0.1 uf और 0.1 uf मतलब हो गया 104, उस कैपेसिटर का कोड होगा 104। अब इस तरीके से अगर आप 105 को अगर करते हैं कन्वर्ट तो देखिए 105 के हिसाब से 10 ये लिखा है और लास्ट में 50 लगा दिए, और उससे मुझे माइक्रोफैराड में कन्वर्ट करना है तो मुझे इसको डिवाइड करना होगा 10 लाख से। तो 10 लाख मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसके नीचे, और जितने जीरो आ रहे हैं उसको मैं कट कर दूँगा। तो 10 लाख लिखने के लिए देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख और ये 10 लाख, इस तरीके से 10 लाख मैंने लिख दिए। अब यहाँ पर जीरो से जीरो कटते चले जाएँगे, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये, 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 ये। आप चाहें तो ये कैलकुलेशन कैलकुलेटर में भी कर सकते हैं। तो देखिए वन ऑब्लिक वन आ, आ गया, इसका मतलब हो गया वन, तो आंसर आएगा माइक्रोफैराड में वन माइक्रोफैराड। तो टेन लाख पी एफ होता है एक माइक्रोफैराड। तो जिसका कोड अगर 105 है तो समझ जाइए उसकी वैल्यू है एक माइक्रोफैराड। इसके बाद दोस्तों हम स्टडी करेंगे कि अगर pf को सीरीज़ में जोड़ दिया जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है उसकी वैल्यू के ऊपर और पैरेलल में क्या फ़र्क पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर एक नॉन पोलराइज कैपेसिटर है, यानी कि सिरेमिक टाइप का 104 जिसकी वैल्यू है। तो हम जानते हैं कि 104 का मतलब होता है वन लाख पी एफ। अब हमने दूसरा और कैपेसिटर इसी के सीरीज़ में लगा दिया, उसकी भी वैल्यू है 104, यानी कि वन लाख पी एफ। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं वन लाख पी एफ। अब हम इन दोनों कैपेसिटर को आपस में इस तरीके से सीरीज़ में जोड़ देंगे। अब हमें यहाँ पर टोटल कैपेसिटेंस कितना मिलेगा? तो दोस्तों यहाँ याद रखने वाली बात यह है कि जब भी, भी दो कैपेसिटर को अगर सेम वैल्यू है उनकी, उनको सीरीज़ में जोड़ा जाता है तो उनकी वैल्यू जो है, कैपेसिटेंस जो है, आधा हो जाता है। तो देखिए हम जानते हैं कि ये वन लाख पी एफ एक कैपेसिटेंस की वैल्यू है, दूसरे भी कैपेसिटर की वैल्यू वन लाख है। तो यहाँ पर वन लाख डिवाइडेड बाय हम दो कर देंगे तो ये आ जाएगा टोटल आंसर फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि पचास हज़ार।
तो टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये दोनों कैपेसिटर को जब आप सीरीज में जोड़ देते हैं तो इसकी वैल्यू हो जाती है पचास हज़ार पी एफ। अब पचास हज़ार को हम कोड में लिखना चाहेंगे तो किस तरीके से लिखेंगे? तो ये पचास हज़ार पी एफ है। अब इसके कोड में लिखना है तो शुरू के दो डिजिट जो होते हैं जैसे तैसे लिखे जाते हैं और लास्ट में है तीन जीरो, तो हम यहाँ लिख देंगे इसको फाइव ज़ीरो थ्री। तो अगर हम वन लाख पी एफ के दो कैपेसिटर को इस तरीके से जोड़ते हैं तो उनका जो कैपेसिटेंस होता है वो फिफ्टी थाउजेंड हो जाता है और उसका कोड आ जाएगा फाइव ज़ीरो थ्री। अब देखिए यहाँ पर हम तीसरा pf ऐड कर देते हैं। ये भी 104 का pf है, ये 104 का कैपेसिटर है। अब तीन जो कैपेसिटर है इस तरीके से आपस में सीरीज में जुड़े हैं तो क्या वैल्यू आएगी? तो हम जानते हैं कि एक लाख pf है टोटल एक कैपेसिटर की वैल्यू, उसको हमने डिवाइड किया तीन से, क्योंकि यहाँ पर तीन कैपेसिटर लग गए हैं सीरीज़ में। तो तीन से डिवाइड करने के बाद तकरीबन आ जाएगा तैंतीस हज़ार पी एफ। अगर आप इसे कैलकुलेट से डिवाइड करते हैं तो आपको तकरीबन तैंतीस हज़ार pf मिलेगा। एक्चुअली जब हम डिवाइड करते हैं कैलकुलेटर से तो आता है तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस, तो हम तीन सौ तैंतीस को छोड़ देते हैं, केवल तैंतीस हज़ार को पकड़ लेते हैं। तो दोस्तों अब देखिए आप तैंतीस हज़ार पी एफ का कोड क्या होगा। तो शुरू के दो डिजिट तैंतीस जैसे तैसे लिखने हैं और यहाँ पर है तीन जीरो, तो हमने यहाँ लिख दिया तीन, तो कोड बन गया तीन सौ तैंतीस। तो 104 के अगर तीन कैपेसिटर सीरीज़ में जोड़ दिए जाएं तो कोड बन जाता है 333। और अगर हम 104 के दो कैपेसिटर सीरीज़ में जोड़ते हैं तो कोड बनता है 503। अब बात करते हैं वोल्टेज का क्या होगा। मान लेते हैं ये तीनों कैपेसिटर का वर्किंग वोल्टेज 60 वोल्ट डीसी है, तो इनका वोल्टेज आपस में जुड़ जाएगा। तो तीन बार हमें 60 वोल्ट को तीन बार जोड़ने पर हमें मिलेगा 180 वोल्ट। तो दोस्तों इस तरीके से आपको नए कैपेसिटेंस की वैल्यू मिलेगी 333, इसका कोड होगा और 180 वोल्ट उसका वर्किंग वोल्टेज होगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर को भी हम सीरीज में जोड़ते हैं, जिसमें कि प्लस और माइनस होता है। तो प्लस माइनस इस तरीके से हमने इस दो कैपेसिटर को सीरीज में जोड़ रखा है और इनकी वैल्यू है 4700 माइक्रोफैराड, इसकी भी वैल्यू है 4700 माइक्रोफैराड। तो इस तरीके से हमें एक कैपेसिटर की वैल्यू 25 वोल्ट मान लेते हैं, दूसरे भी कैपेसिटर की वैल्यू 25 वोल्ट है। अब ये दोनों को सीरीज में जोड़ने के बाद हमें कौन सी नई वैल्यू मिलेगी? तो देखिए 4700 माइक्रोफैराड हम जानते हैं कि इसका दोनों का वैल्यू सेम है, तो हम इसको वैल्यू को डिवाइड कर देंगे दो से, क्योंकि दो कैपेसिटर लगे हुए हैं। तो आंसर यहाँ पर आ जाएगा 2350 माइक्रोफैराड। तो 4700 माइक्रोफैराड के दो कैपेसिटर अगर सीरीज में जोड़ दिए जाएं तो 2300 माइक्रोफैराड हो जाता है, जो कि 2200 माइक्रोफैराड के नज़दीक ही है। यहाँ पर एक की वर्किंग वोल्टेज है 25 वोल्ट, तो आप मान लीजिए ये दोनों ही जब सीरीज में जुड़ जाएंगे तो इनकी वर्किंग वोल्टेज 50 वोल्ट हो जाएगी। इसके बाद अब हम देखेंगे कि अगर कैपेसिटर को पैरेलल में जोड़ दिया जाए तो उनका वैल्यू किस तरीके से बढ़ता है और वोल्टेज पर क्या फ़र्क पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पर तीन कैपेसिटर मैंने लगा रखे हैं, तीनों ही इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर हैं और ये तीनों कैपेसिटर आपस में पैरेलल में जुड़े हुए हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर इन कैपेसिटर्स की वैल्यू भी लिख देते हैं कि कौन से कैपेसिटर की वैल्यू क्या है। तो देखिए ये पहला वाला मान लेते हैं, ये है 4700 माइक्रोफैराड 63 वोल्ट में। सेकंड वाला मान लेते हैं, ये है 1000 माइक्रोफैराड, ये 35 वोल्ट मान लेते हैं। और जो थर्ड वाला कैपेसिटर वो है 470 माइक्रोफैराड यानी 470 uf, ये 16 वोल्ट में है यानी कि 16 वोल्ट। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों टोटल कैपेसिटेंस क्या होगा और इसका वर्किंग वोल्टेज क्या होगा। तो देखिए इसकी पोलरिटी इस तरीके से है, पॉजिटिव साइड इस तरीके से आपस में जुड़ा है। अब इनका जो टोटल माइक्रोफैराड है आपस में इस तरीके से जुड़ जाएगा क्योंकि ये पैरेलल में जुड़े हुए हैं। तो 4700, 1000 और ये 470, अगर हम इनका टोटल कैलकुलेशन करते हैं तो ये आ जाता है 6170 माइक्रोफैराड। तो देखिए दोस्तों 6170 माइक्रोफैराड इसका टोटल कैपेसिटेंस हो जाएगा, बट इसका वर्किंग वोल्टेज कितना रहेगा। तो वर्किंग वोल्टेज हमें जो सबसे मिनिमम वर्किंग वोल्टेज है जिस कैपेसिटर का, जैसे ये 63 है, 35 और ये 16 है, तो हमें 16 वोल्ट को इसका वर्किंग वोल्टेज डिक्लेयर करना होगा। तो ये हो जाएगा 6170 माइक्रोफैराड एंड वर्किंग वोल्टेज 16 वोल्ट। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जब भी, भी कैपेसिटर पैरेलल में जुड़े होते हैं उनका जो सबसे कम वोल्टेज होगा वही उसका वर्किंग वोल्टेज कहलाएगा। अगर मान लेते हैं तीनों के वोल्टेज बराबर होते 63 वोल्ट, तो इसका वर्किंग वोल्टेज 63 वोल्ट होता। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप और भी कुछ कैपेसिटर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आपके कमेंट बॉक्स से मैं सवालों को उठाकर अगले वीडियो में कैपेसिटर से संबंधित एक और डिटेल वीडियो बना दूंगा। और आप अगर लगातार Amplifier World चैनल से जुड़े हुए हैं और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यही सही वक्त है चैनल को सब्सक्राइब करने का। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.